जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शनि के बदलती चाल के बारे में, यानी 23 मई 2021 से 11 अक्टूबर 2021 तक शनि वक्री रहेंगे मकर राशि में, यानी 142 दिन तक शनि वक्री चाल से चलेंगे। और इस दौरान शनि के वक्री होने से धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव पड़ेगा और शनि के वक्री होने के बाद, यानी 23 मई 2021 के बाद 26 मई को बुध राशि परिवर्तन करेंगे और अपनी चाल भी बदलेंगे, यानी वक्री चाल से चलेंगे और 22 जून तक यहीं रहेंगे वक्री अवस्था में। 20 जून 2021 को गुरु बृहस्पति भी वक्री हो जाएँगे और यहाँ 17 अक्टूबर तक गुरु बृहस्पति वक्री रहेंगे। तो इन 42 दिनों में समय समय पर तीन ग्रह वक्री अवस्था में रहेंगे और मई माह में इस साल का पहला चंद्र ग्रहण भी लगेगा, जो कि 26 मई 2021 को लगेगा। और जून माह में, यानी 10 जून को इस साल का पहला सूर्य ग्रहण भी लगेगा। 15 सितंबर 2021 को गुरु वक्री गति करते हुए मकर राशि में लौट आएँगे, जो कि शनि की ही राशि है। और यहाँ यानी 15 सितंबर से गुरु और शनि एक ही घर में विराजमान होंगे। शनि दे, देव न्याय के देवता हैं, इसलिए इन्हें कलयुग के न्यायाधीश और कर्म फलदाता भी कहा जाता है, क्योंकि ये मनुष्यों को उनके कर्मों के अनुसार फल देते हैं। और ज्योतिष शास्त्र में शनिदेव बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह माने जाते हैं। 23 मई 2021 रविवार को दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर शनिदेव मार्गी अवस्था से वक्री होंगे, यानी शनि की उल्टी चाल शुरू हो जाएगी और शनि की यह वक्री चाल 142 दिन तक ऐसे ही बरकरार रहेगी। शनि 11 अक्टूबर 2021 तक वक्री अवस्था में ही रहेंगे और शनि धनु राशि के लोगों के दूसरे भाव में वक्री अवस्था में रहेंगे और धनु राशि वालों को निवेश करने से लंबे समय तक फायदा होगा। इस दौरान प्रॉपर्टी के मामलों में भी लाभ होगा और शनि की साढ़े साती खत्म होने जा रही है, तो शनि की साढ़े साती खत्म होने से पदोन्नति भी होगी। संपत्ति से जुड़े मामलों में लाभ मिलेगा और आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। ससुराल पक्ष से हानि होने की संभावना रहेगी। विवाह से जुड़े मामलों में आपको इस दौरान सावधानी बरतनी होगी। और शनि की वक्री चाल से धनु राशि के लोगों पर सर्वाधिक प्रभाव पड़ेगा। नौकरी में परेशानियाँ भी झेलनी पड़ेंगी। दुश्मनों से यानी अपने विरोधियों से इस दौरान सावधान रहने की आवश्यकता होगी।
वाहन चलाते समय सावधानी रखनी होगी, अन्यथा दुर्घटना में चोट लग सकती है, इसलिए सतर्क रहना होगा। और किसी पर भी आँख बंद करके भरोसा ना करें, कोई अपना आपको धोखा दे सकता है, इसलिए सावधान रहने की आवश्यकता है। और मई माह के अंतिम सप्ताह में बहुत बड़ी सफलता भी आपको आपको हाथ लग सकती है, लेकिन कानूनी मामलों को अनदेखा ना करें, नहीं तो कोर्ट कचहरी के चक्कर भी काटने पड़ेंगे। और बात करें जून माह में, तो जून माह में पहले सप्ताह में आपको अधिक मेहनत करने की आवश्यकता होगी। घर में कोई मांगलिक कार्य हो सकता है और कोई सुसमाचार भी आपको प्राप्त होगा। संतान की तरक्की से आप खुश होंगे और इस समय छोटी-छोटी बातों पर शनिदेव आपके अंदर क्रोध पैदा करेंगे। आपके अंदर गुस्सा अचानक बढ़ जाएगा, जो आपके लिए नुकसानदायक होगा। विद्यार्थियों के लिए यह समय अच्छा रहेगा, यात्रा के योग बनेंगे और महीने का जो मध्य होगा पंद्रह जून के आसपास का, वो परेशानियों भरा होगा। तो इस दौरान सूझबूझ से कार्य करने की आवश्यकता होगी और आपकी छवि में पहले से सुधार होगा। आर्थिक स्थिति में भी सुधार होने के योग बनेंगे। 22-23 जून को समय अच्छा नहीं रहेगा। इस दौरान अपने वाणी पर संयम रखना होगा और अंतिम सप्ताह में किस्मत आपका साथ देगी। लाभ की स्थिति भी आपके लिए बढ़ेगी। और बात करें जुलाई माह की, तो जुलाई का पहला सप्ताह भी परेशानियों भरा होगा। न चाहते हुए भी कुछ समझौते करने पड़ सकते हैं, तो धैर्य से काम लेना होगा, नहीं तो बात बिगड़ जाएगी। और महीने का दूसरा जो सप्ताह होगा वो अपने सौम्य व्यवहार से भी सबका दिल जीत लेगा। इस समय किसी भी दस्तावेज पर हस्ताक्षर करने से उसे ध्यान से पढ़ लें। 18 और 19 जुलाई को धन लाभ के योग बनेंगे। ऑफिस में कोई नई जिम्मेदारी आपको मिल सकती है। वैवाहिक संबंधों में मिठास होगी। अचल संपत्ति से जुड़ा कोई इस समय आपको अच्छा फायदा हो सकता है। और महीने का जो अंतिम सप्ताह होगा काम के बोझ का होगा। इस दौरान भागदौड़ करनी पड़ेगी और इस समय आपको परिवार को भी समय देने में परेशानी पैदा होगी। और बात करें अगस्त की, तो इस दौरान पहले सप्ताह में कुछ नया सीखने को मिलेगा और सातवां चांद चंद्रमा आपके मन को शांत करेगा। सुख साधनों में वृद्धि होगी। इस समय खर्चों पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी और दूसरे सप्ताह में आपके स्वभाव के कारण बनती हुई कोई बात बिगड़ सकती है, तो यहाँ अपने आप पर काबू रखना होगा, अपने गुस्से पर काबू रखना होगा। वाणी में मिठास लाने की आवश्यकता होगी। 16-17 अगस्त को भी समय ठीक नहीं रहेगा। भाई बहनों के बीच वाद विवाद हो सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर ध्यान देना होगा। यह समय विद्यार्थियों के लिए अच्छा रहेगा। कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय सावधान रहना होगा।
और बात करें सितंबर की, तो 15 सितंबर से गुरु और शनि एक ही राशि में विराजमान होंगे, आपके दूसरे भाव में होंगे और पहले सप्ताह में यहाँ चंद्रमा भी सुख शांति प्रदान करेगा। आपके कार्यों की प्रशंसा होगी और परिस्थितियाँ सामान्य होंगी। वैवाहिक जीवन भी सुख में रहेगा। और पहले सप्ताह के बाद यानी 8-9 सितंबर को नई चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, परिवार में वाद विवाद हो सकता है, तो थोड़ा सतर्क रहना होगा। तीसरे सप्ताह में धन प्राप्ति के कार्यों में सफलता मिलेगी, नए लोगों से मिलना लाभकारी रहेगा और महीने का अंतिम सप्ताह आपके कामों में रुकावट पैदा कर सकता है, तो थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता है। दैनिक कार्य समय पर पूरे होंगे, सामाजिक कार्यक्रम में जाने का मौका मिलेगा और काम का बोझ भी बढ़ सकता है, तो काम के बोझ से आप तनावग्रस्त भी हो सकते हैं। तो इस दौरान आपको व्यायाम और योगा पर ज़्यादा फोकस करना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य अच्छा होगा तो व्यापार व्यवसाय पे भी अच्छा प्रभाव पड़ेगा, अन्यथा इसका गलत प्रभाव आपके व्यापार व्यवसाय कारोबार पर भी पड़ेगा। और बात करें अक्टूबर की, तो 11 अक्टूबर तक शनि वक्री अवस्था में ही रहेंगे और यहाँ गुरु भी शनि के साथ दूसरे भाव में होंगे। केतु इस दौरान वृश्चिक राशि के 12वें भाव में होंगे। तो ये पहला जो सप्ताह होगा अक्टूबर का, ये महत्वपूर्ण काम बीच में अटक सकते हैं। तो आपकी कही हुई बात किसी का मन दुखी कर सकती है, तो इस दौरान अपने शब्दों का चयन अच्छे से करके बोलना होगा। कोर्ट से जुड़े मामलों में इस दौरान आपको सफलता मिलेगी। पति पत्नी एक दूसरे का सहयोग करेंगे। खर्चे अधिक होने से कमाई के अन्य विकल्पों पर भी ध्यान देना होगा और किसी से इस दौरान बेवजह वाद विवाद से बचना होगा। प्रेमियों के लिए यह समय सावधानी रखने का होगा, अन्यथा किसी वाद विवाद की स्थिति में आप फंस सकते हैं और परिवार में किसी नए सदस्य का इस दौरान आगमन हो सकता है। पारिवारिक रिश्ते अच्छे होंगे, भाई बंधुओं का पूरा सहयोग इस दौरान आपको मिलेगा। तो ये जो 142 दिन होंगे जिस दौरान शनि वक्री अवस्था में होंगे, उल्टी चाल से चलेंगे, तो इस दौरान चंद्र ग्रहण भी पड़ जाएगा, इस साल का पहला चंद्र ग्रहण, और सूर्य ग्रहण भी होगा। तो इस दौरान आपको कुछ सावधानियां भी रखनी होंगी, क्योंकि इनका प्रभाव सभी राशियों पर कुछ ना कुछ अवश्य पड़ता है। दोस्तों, अपनी सामर्थ्य के अनुसार इस दौरान दान पुण्य अवश्य करें और शनिदेव के शुभ फल प्राप्त करने के लिए आप शनिदेव का मंत्र का जाप करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें, पीपल के पेड़ पर जल चढ़ाएं और सरसों के तेल का दीपक जलाएं। तो ऐसा करने से आपकी परेशानियां भी दूर होंगी और शनिदेव की कृपा आप पर बनी रहेगी। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।